Hello learners, welcome to channel. तो स्टूडेंट्स जिन्होंने क्लास ट्वेल्थ कंप्लीट कर लिया हो किसी भी बोर्ड से, यानी कि स्टेट बोर्ड हो, सीबीएसई बोर्ड हो, फिर आईएससी बोर्ड हो, और वो जो है टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल में आते हैं अपने बोर्ड में, तो वो जो है PRADHAN MANTRI UCHCHATAR SHIKSHA PROTSAHAN यानी कि PM USP योजना के तहत स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कंडीशन यहाँ पर ये रहेगी कि आप कोई दूसरा स्कॉलरशिप ना पा रहे हो। क्लियर? तो आप जो है PRADHAN MANTRI UCHCHATAR SHIKSHA PROTSAHAN PM USP योजना के तहत स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कंडीशन ये है कि आप अपने बोर्ड में जो टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल की लिस्ट आती है उसमें आपका नाम हो, आपने ट्वेल्थ वहां से पास किया और आपने यूजी कोर्स में जो है एडमिशन ले लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि the scholarship are awarded by Ministry of Education Government of India on the basis of result of higher secondary यानी कि क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जामिनेशन, और total 82,000 fresh scholarship per annum जो है हर साल बयासी हज़ार स्टूडेंट्स को जो है ये स्कॉलरशिप दी जाती है। तो अलग-अलग बोर्ड से, सीबीएसई, आईएससी, स्टेट बोर्ड से जो है बयासी हज़ार स्टूडेंट्स जो है सेलेक्ट किए जाते हैं और उनको जो है ये स्कॉलरशिप दी जाती है। बात कर ले कि यहाँ पर जो है एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि students who are above eightieth percentile of successful candidate in the relevant stream from a particular board of examination in class twelfth, यानी कि आप जो है अपने बोर्ड के टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल कैंडिडेट्स में आप आते हैं, पहला कंडीशन। दूसरा, आप जो है कोई रेगुलर कोर्स कर रहे हैं, अब वो आप जो है हो सकता है बीए, बीएससी, बीकॉम या फिर आप बीटेक कर रहे हो या फिर आप जो है कोई मेडिकल कोर्स कर रहे हो, तो आपने यूजी कोर्स के रेगुलर कोर्स में जो है वहाँ पर आपने एडमिशन लिया है, कॉरेस्पॉन्डेंस या डिस्टेंस मोड में आपने नहीं लिया है, रेगुलर कोर्स आप वहाँ पे कर रहे हो, आपने एडमिशन ले लिया है। आपकी जो परिवार की आय है वो साढ़े चार लाख रुपए पर एनम से कम होनी चाहिए, having family income of less than 4.5 lakh per annum, not receiving any other scholarship and fee reimbursement of any kind. तो आपको यहाँ पर कंडीशन याद रखना है कि अगर आपको कोई दूसरा स्कॉलरशिप मिल रहा है, कोई फी रिइंबर्समेंट मिल रहा है, तो फिर आप वहाँ पे यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाएंगे। क्लियर? तो आप कोई और स्कॉलरशिप या फी रिइंबर्समेंट ना ले रहे हो। And diploma student not eligible under this scheme, अगर आप ट्वेल्थ के बाद डिप्लोमा कोई कोर्स कर रहे हैं तो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं है। तो आपने जो है यूजी कोर्स में एडमिशन लिया हो, भी रेगुलर कोर्स होना चाहिए, क्लास ट्वेल्थ के बाद लिया हो और आप जो है टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल में आ रहे हैं, तो आप जो है यहाँ पर इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, that is PRADHAN MANTRI UCHCHATAR SHIKSHA PROTSAHAN YOJANA। Clear? अब बात कर लें कि यहाँ पर जो है टोटल हमने पहले बता दिया कि 82,000, बयासी हज़ार कैंडिडेट सेलेक्ट किए जाते हैं अलग-अलग कैटेगरी से, अलग-अलग स्ट्रीम से, और उनको जो है यहाँ पर स्कॉलरशिप दी जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि, अ, अगर 100 बच्चे सेलेक्ट करने हैं तो 50 बॉयज़ 50 गर्ल्स रहेंगे, यानी कि यहाँ पर जेंडर वाइज 50-50 का रेशियो रहता है। 3 साइंस, 1 कॉमर्स, 3 ह्यूमैनिटी, यानी कि three is to one is to three का रेशियो जो यहाँ पर रहेगा। जब सिलेक्शन किया जाएगा बयासी हज़ार स्टूडेंट्स का, तो वहाँ पर three is to one is to three, यानी कि 3 साइंस के, 1 कॉमर्स के, 3 ह्यूमैनिटीज, इस रेशियो से यहाँ पर सिलेक्शन किया जाएगा। वहां पर रिजर्वेशन भी रहेगा, यानी कि एससी के 15%, एसटी के लिए साढ़े सात परसेंट और ओबीसी के लिए 27% और 5% हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन रहेगा पर्सन विद डिसेबिलिटीज कैंडिडेट्स के लिए। क्लियर? तो अलग-अलग जो स्टेट बोर्ड होंगे उनमें जो है ये कैटेगरी रिजर्वेशन जो है वहां पर ये फॉलो किया जाएगा। बात कर लें स्कॉलरशिप कितना मिलेगा, तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है the rate of scholarship is 12,000 per annum At graduation level for first three years of college. यानी कि अगर आपने यूजी कोर्स लिया है, तीन साल का यूजी कोर्स है, तो वहाँ पे आपको बारह हज़ार रुपये पर ईयर जो यहाँ पर स्कॉलरशिप दी जाएगी। और वहीं पर अगर आपने जो है अगले जो पीजी कोर्स में एडमिशन लेंगे, तीन साल का यूजी कोर्स कंप्लीट कर लिया, फिर पीजी कोर्स में एडमिशन ले रहे हैं दो साल का, तो वहाँ पर आपको जो है ट्वेंटी थाउजेंड पर एनम मिलेगा पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पे। तीन साल का यूजी कोर्स किया बारह हज़ार रुपये मिलेगा, उसके बाद पीजी कोर्स में एडमिशन लिया तो वहाँ पर बीस हज़ार रुपये आपको पर एनम मिलेगा। अगर आप कोई ऐसा कोर्स कर रहे हैं जो कि तीन साल से ज़्यादा का कोर्स है, यानी कि चार साल का पाँच साल का है, जैसे कि आप बीटेक कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपको जो है जो थर्ड ईयर के बाद यानी फोर्थ ईयर में आपको ट्वेंटी थाउजेंड पर एनम वहाँ पर आपको मिल जाएगा। क्लियर? यहाँ पे देख सकते हैं कि बीटेक एंड बी अगर आप कर रहे हैं तो फोर ईयर थर्ड ईयर तक आपको क्या है ट्वेल्व थाउजेंड पर एनम मिलेगा फॉर फर्स्ट थ्री ईयर। तो वहाँ पर क्या होगा कि जो शुरुआत के तीन साल होंगे वहाँ पर आपको बारह हज़ार रुपये पर एनम मिलेगा for three year and twenty thousand per annum in fourth year. Fourth year में ट्वेंटी थाउजेंड मिल जाएगा, यानी कि चार साल का कोर्स है तो शुरू के तीन साल आपको बारह हज़ार मिलेंगे, उसके बाद फिर बीस हज़ार रुपये सालाना आपको वहाँ पर मिलेगा। तीन साल का यूजी कोर्स है तो तीनों साल बारह हज़ार मिलेगा, उसके बाद फिर पोस्ट ग्रेजुएशन करेंगे जब आप तो वहाँ पर आपको बीस हज़ार रुपये पर एनम वहाँ पर मिलेगा। कंडीशन यहाँ पे आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि आपको हर साल रिन्यू करते रहना होगा। A student will be eligible for scholarship for total duration not exceeding five year. आप यानी कि यूजी और पीजी दोनों को मिला के मैक्सिमम फाइव ईयर तक जो है यहाँ पर स्कॉलरशिप आप रिसीव कर सकते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि student who have completed class twelfth in the last academic year and who are in the top twenty percentile list of concerned board, वही जो है यहाँ पर एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। और यहाँ पर रिन्यू भी कर सकते हैं, यानी कि अगर आपने 2018-19, 2019-20, 2020-21 या 2021-22 में एडमिशन लिया तो आप जो है 2022-23 में रिन्यू करके जो है वहाँ पर स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर? तो अप्लाई करने के लिए आपको National Scholarship Portal यानी कि एनएसपी पर आना होगा। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि bank passbook for filling bank detail आपके पास होना चाहिए, आधार कार्ड नंबर होना चाहिए, पेरेंटल इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए, वैलिड मोबाइल नंबर होना चाहिए, ईमेल आईडी होना चाहिए आपके पास, कास्ट सर्टिफिकेट अगर एप्लीकेबल है तो वो होना चाहिए, और डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट अगर एप्लीकेबल है तो वो भी आपके पास होना चाहिए। यहाँ पर आपको ध्यान ये भी रखना है कि जो क्लास ट्वेल्थ में आपका नाम, आपके पेरेंट्स का नाम है, वही आपके आधार कार्ड पर भी होना चाहिए, नेम मिसमैच नहीं होना चाहिए। वही बैंक पासबुक में, वही आधार कार्ड में, वही पेरेंटल इनकम में, वही जो है आपके डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट में डिटेल होनी चाहिए, यानी कि नाम आपका जो है हर जगह सेम होना चाहिए, आपके पेरेंट्स का नाम हर जगह सेम होना चाहिए। अगर सेम नहीं है तो उसको आप जो है करेक्ट कर लीजिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं, in case student name in twelfth examination marksheet and Aadhaar card is different, then students are advised to get his her name in Aadhaar same as in her marksheet. तो मार्कशीट में जैसा नाम है वैसे ही आप आधार में अपडेट करवा लीजिए। क्लियर? तो यहाँ पर जो बात कर ले एप्लीकेशन के लिए, तो 31 दिसंबर 2023 तक आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन द्वारा जो है ये स्कीम लॉन्च की गई है। तो यहाँ पर जो है 31 दिसंबर 2023 तक आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर देखिए एप्लीकेंट कॉर्नर में आना है, यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाना होगा और फ्रेश एप्लीकेशन अगर रिन्यू कर रहे हैं तो रिन्यू पे, नहीं तो फ्रेश एप्लीकेशन में क्लिक करके आप जो है यहाँ पर इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो बयासी हज़ार फ्रेश स्कॉलरशिप यहाँ पर हर साल दी जाती है। 2008 से ये स्कीम चल रही है। बारह हज़ार रुपये शुरुआत के तीन साल में मिलेंगे और बीस हज़ार रुपये नेक्स्ट ईयर जो है वहाँ पर आपको फोर्थ और फिफ्थ ईयर में वहाँ पर दिया जाएगा। कंडीशन यहाँ पर है कि आपने क्लास ट्वेल्थ पास किया हो और टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल में अपने बोर्ड में आ रहे हो तो वहाँ पर आप जो है इसके लिए एलिजिबल होंगे और कोई दूसरा स्कॉलरशिप स्कीम आप यहाँ पर नहीं अवेल कर रहे हो इसके अलावा। क्लियर? तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं Pradhan mantri uchchatar shiksha protsahan yojana में। Wish you all the best, keep watching.